मंजिल यूँ ही नहीं मिलती राही को, मंजिल यूँ ही नहीं मिलती राही को, जुनून सा दिल में जगाना पड़ता है। मंजिल यूँ ही नहीं मिलती राही को, जुनून सा दिल में जगाना पड़ता है। पूछा चिड़िया से किसी की घोंसला कैसे बनता है, किसी ने पूछा चिड़िया से कि घोंसला कैसे बनता है, वो बोली कि तिनका तिनका उठाना पड़ता है। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार। JE CLASSES परिवार मेरठ में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं हेमंत कुमार और मैं आपको जो पढ़ाने वाला हूं सब्जेक्ट, इसका नाम है Utilization of Electrical Energy. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारा ये जो बैच है वो रणभूमि बैच है और इस रणभूमि बैच में आपके जो बोर्ड के द्वारा अभी जस्ट पिछले वीक में जो आपको पैटर्न को बताया गया है, जो पैटर्न है MCQ पैटर्न, उस पर आधारित क्वेश्चंस को इस बैच में कराया जा रहा है। रणभूमि बैच एक ऐसा बैच है जिसमें आपके एग्जाम को बिल्कुल रन की तरह युद्ध स्तर पर तैयारी करानी है। एक महीने के अंदर अंदर आपके सारे सिलेबस को ख़त्म करा करके उसका रिवीजन भी कराना है और न्यू पैटर्न के साथ, है ना। जैसा कि सभी को पता है कि इस बार एग्जाम ऑफलाइन मोड में ना होकर के ऑनलाइन मोड में होना है और इस बार के क्वेश्चन सब्जेक्टिव ना होकर के ऑब्जेक्टिव यानी कि MCQ पैटर्न पर आधारित होंगे। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कराने के लिए, ऐसे क्वेश्चन के प्रैक्टिस कराने के लिए हम ये बैच लेकर के आए हैं, क्योंकि मार्केट में आपको कोई भी मटेरियल अभी अवेलेबल नहीं मिल पाएगा। लेकिन हमारा जो JE CLASSES Meerut परिवार है वो हमेशा की तरह आपके साथ है और भले ही पैटर्न चेंज हो गया हो, बिल्कुल अचानक से सब कुछ बदल गया हो, लेकिन एम आपके जो हमारे साथ बने हुए हैं, आपने जो हमें इतना प्यार दिया है, इसी के मद्देनज़र हम भी आपके साथ यहाँ पर खड़े हैं और आपको हर ज़रूरी चीज़, हर एक ऐसी चीज़ जो कि आपको एग्ज़ाम में अच्छे अंकों से पास कराने के लिए ज़रूरी है, वो यहाँ पे प्रोवाइड कराया जा रहा, जा रहा है। और इस बैच के अंतर्गत आपको क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली है, इसको हम देखते हैं। तो देखिए, सबसे पहली बात तो आपको यहाँ पे क्वेश्चन सिर्फ आपको रटाए नहीं जाएँगे, बल्कि विद कॉन्सेप्ट आपको समझाए जाएँगे, ठीक है। तो वीडियो क्लासेज आप देखिए, रेगुलर वीडियो क्लासेज आपको मिलने वाली है, जिसमें आपको ना सिर्फ क्वेश्चन सिर्फ दिखाए जाएँगे, बताए जाएँगे, बल्कि आपको उनसे संबंधित सारे के सारे कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो हमारे बैच में MCQ चल रही हैं, जो क्वेश्चन चल रहे हैं, उस क्वेश्चन को आपको रिवीजन कराने के लिए हम MCQ PDF भी आपको अवेलेबल कराएँगे, ठीक है। उसके बाद आप प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। MCQ पैटर्न पर आधारित जब भी कोई भी एग्जाम होता है तो वहाँ पर प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी हो जाता है और इस प्रैक्टिस के लिए ही हम आपको ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी आपको अवेलेबल करा रहे हैं। तो ये ऑनलाइन टेस्ट सीरीज आपको कहाँ मिलेगा, तो हम आपको बता रहे हैं कि ऑनलाइन टेस्ट सीरीज का आपको चाहिए तो इसके लिए आपको क्या करना है, कि आपको ये ऐप डाउनलोड करना है। हमारा ये जो ऐप है JE CLASSES Meerut, इस ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर में जा कर के। प्ले स्टोर में जा कर के आप JE CLASSES Meerut सर्च करेंगे तो आपको ये ऐप सबसे पहले नंबर पर मिलेगा। आपको ये डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करते ही आपको सारी सुविधाएँ यहाँ पर मिल जाएंगी। आप यहाँ पे डॉट सेशन भी देख सकते हो, आप अपने क्वेश्चन भी पूछ सकते हो, जिसका जल्द से जल्द आपको सारे जो भी क्वेश्चन आप पूछोगे, जो भी डॉट पूछोगे उसको क्लियर किया जाएगा। ठीक है, चलिए दोस्तों, तो ये ऐप जो है बिल्कुल डाउनलोड कर लेना है और अपने दोस्तों को भी जरूर बताना है इस ऐप के बारे में। ठीक है, उसके बाद मैं आपको ये बताना चाहता हूँ दोस्तों, जैसे कि यहाँ पर मैं हेमंत कुमार आप लोग के लिए जो सब्जेक्ट लेकर आया हूँ ये है Utilization of Electrical Energy। हमने पहला क्लास कर लिया है, कल ही आपको पहला क्लास पढ़ाया गया था। उम्मीद करता हूँ कि उस वीडियो को आपने देख लिया होगा। ठीक है, और अगर आपने नहीं देखा तो उस वीडियो को भी आपको जरूर देखना है इस लेक्चर के बाद, क्योंकि वहाँ पे भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए गए हैं और अगर उस वीडियो को भी देखते हो तो वहाँ से भी आपको, वहाँ से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले ये कहना चाहूँगा कि जल्दी से जल्दी आप इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों में शेयर कर दीजिए और हाँ, लाइक तो ज़रूर करना है, क्योंकि लाइक नहीं करोगे तो हमारा मनोबल उतना नहीं बढ़ पाता है और अगर आप लाइक करते हो तो हम मनोबल के साथ बिल्कुल आत्मविश्वास के साथ आपको अच्छे से अच्छे, अ, जो कंटेंट है वो प्रोवाइड कराने की कोशिश करते हैं। ठीक है दोस्तों, देखिए जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारा जो JE CLASSES Meerut परिवार है वो आपको एक एक्सट्रीम लेवल की सुपीरियर क्वालिटी की फैकल्टी प्रोवाइड कराती है, जो अपने अपने सब्जेक्ट में बिल्कुल, अ, खिलाड़ी हैं, अपने अपने सब्जेक्ट में बिल्कुल वेल एक्सपीरियंस्ड है, कई सालों से उनको अपने सब्जेक्ट को पढ़ाने का अनुभव है। ठीक है, तो आइए हम इसी बात के साथ आगे बढ़ते हैं, अपने सब्जेक्ट की ओर चलते हैं। हमारा जो सब्जेक्ट है Utilization of Electrical Energy, और इसमें जो फर्स्ट चैप्टर चल रहा है जिसका नाम क्या है, इल्यूमिनेशन, यानी कि प्रदीपन। तो प्रदीपन में सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है। इस क्वेश्चन को आप, इस क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश कीजिए और मुझे बताइए कि इसका आंसर क्या हो सकता है। जल्दी से जल्दी बताइए कि इसका आंसर क्या हो सकता है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है कि दिन के प्रकाश का एक अच्छा प्रदीपन है। कौन सा प्रदीपन हो सकता है दिन के प्रकाश का, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो आप बता सकते हैं, जल्दी से आंसर बताइए, अगर बता सकते हैं आप तो कमेंट बॉक्स में जल्दी से। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन करना ही हमारा मेन फोकस नहीं है, क्वेश्चन के साथ साथ उसके कॉन्सेप्ट को भी समझना हमारा मेन उद्देश्य है। क्योंकि अगर क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट से कोई भी क्वेश्चन आता है और आपने कॉन्सेप्ट को समझ रखा है तो उस क्वेश्चन को बिल्कुल उड़ाते हुए चलोगे, बिल्कुल एक सेकंड में क्लिक करके आगे बढ़ जाओगे। लेकिन सिर्फ रट के जाओगे तो थोड़ी सी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन को रटाना नहीं है, बल्कि उसके कॉन्सेप्ट को भी समझाना है। तो देखिए आप इस कॉन्सेप्ट में, इस क्वेश्चन में एक कॉन्सेप्ट है प्रदीपन का। प्रदीपन एक्चुअली में इस चैप्टर का भी नाम है, तो ये तो और ज़रूरी हो जाता है इसको समझना, प्रदीपन क्या होता है।
देखिए प्रदीपन क्या होता है, यानी कि इल्यूमिनेशन क्या होता है। देखिए इल्यूमिनेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जब हम किसी प्रकाश को, जब किसी रोशनी को हम किसी सतह पर क्या करते हैं, बिखराव कराते हैं या किसी सतह पर प्रकाश डालते हैं, तो प्रकाश डालने की, किसी सतह पर प्रकाश को पड़ने की जो प्रक्रिया है वही क्या कहलाता है, इल्यूमिनेशन कहलाता है। यानी कि किसी सतह पर प्रकाश के बिखराव की प्रक्रिया है क्या कहलाता है, प्रदीपन कहलाता है। अब ये प्रदीपन बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है, खास करके जगह पर डिपेंड करता है कि इस प्रदीपन की आवश्यकता हमें कहाँ पर है। सपोज कीजिए कि हमारे पास एक रूम है बिल्कुल बंद चारों ओर से, वहाँ पर अगर कोई काम कर रहे हैं आप तो वहाँ पर आपको प्रदीपन की अधिक आवश्यकता होगी। कहाँ पर? बेडरूम में या किसी रूम में जहाँ पे आप कोई पढ़ाई कर रहे हो या कुछ और काम कर रहे हो, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करते हैं कहाँ पे, जैसे बरामदा है आपका, कमरे के बाहर बरामदा है, तो यहाँ पर तो खुला जगह होता है, तो आपको रोशनी ऑलरेडी आपको मिलती रहती है, तो यहाँ पर आपको कम प्रदीपन की आवश्यकता पड़ती है। ठीक उसी तरीके से एक और एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं। सपोज कीजिए कि एक दो एम्प्लॉय है, ठीक है, दो व्यक्ति है, है ना, दो प्रोफेशनल है। एक प्रोफेशनल क्या करता है, राजमिस्त्री है। सपोज कीजिए राजमिस्त्री क्या करता है, आप सभी को पता है, राजमिस्त्री भवन निर्माण का कार्य करता है, ठीक है। और एक मान लीजिए कि हमारा सपोज कीजिए एक ऐसा व्यक्ति है जो घड़ी को ठीक करता है, ठीक है, घड़ी बनाने वाला व्यक्ति है। अब मैं आपसे पूछूँगा कि बताइए कि इन दोनों में से किसको अधिक प्रदीपन की आवश्यकता है, किसको ज़्यादा इल्यूमिनेशन की आवश्यकता है, यानी कि किसको अधिक रोशनी की आवश्यकता है। तो आप क्या कहेंगे? बिल्कुल सही समझ रहे होंगे आप, बिल्कुल आपने जवाब दे दिया है। घड़ी बनाने के लिए हमें जो भी घड़ी बनाता है ना उसे अधिक रोशनी की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि घड़ी में छोटे-छोटे आपके पार्ट्स होते हैं जिसे हमें लगाना होता है और वहाँ पे अधिक रोशनी की जरूरत पड़ती है ताकि उस छोटे-छोटे पार्ट को हम आसानी से देख पाए। लेकिन जब हम बात करते हैं राजमिस्त्री, तो ये खुले जगह पे वर्क करता है और जब खुले जगह पे वर्क करता है तो इसे रोशनी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि ऑलरेडी इसके पास खुले जगह में रोशनी उपयुक्त मात्रा में होती है, ये अपना कार्य आसानी से कर सकता है। तो आपको अब थोड़ी बहुत कॉन्सेप्ट में समझ में आ गया होगा कि इल्यूमिनेशन का क्या मतलब है। इल्यूमिनेशन का मतलब किसी सतह पर प्रकाश का बिखराव है और ये बिखराव, प्रकाश की बिखराव या ये इल्यूमिनेशन डिपेंड करता है कि किस जगह पर इसकी आवश्यकता है। अगर कहीं पे कोई ऐसे काम है जो महीन काम है, जहाँ पे हमें छोटे-छोटे जो पार्ट पुर्जे हैं उनको देखने की आवश्यकता है, या छोटे-छोटे अक्षर जैसे हम कहते हैं पढ़ने की आवश्यकता है, जहाँ पे आप पढ़ाई करते हो तो वहाँ पर आपको अधिक इल्यूमिनेशन की आवश्यकता पड़ती है। और जब खुले स्थान पर आप कोई कार्य करते हो, जैसे आप खेलते हो, तो वहाँ पर आपको प्रकाश की कम आवश्यकता पड़ती है, तो हम कह सकते हैं कि वहाँ पर इल्यूमिनेशन की आवश्यकता कम है। ठीक है, तो अब आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन को अब समझना है कि दिन के प्रकाश का अच्छा प्रदीपन है, a good day light illumination is, यानी कि एक अच्छे दिन की प्रकाश जो है उसका प्रदीपन कितना होना चाहिए। एक अच्छे दिन का मतलब है कि अच्छे दिन का मतलब देखिए अच्छे दिन का मतलब आप पॉलिटिकल मत ले जाना, ठीक है। अच्छे दिन का मतलब है कि यहाँ पे प्रकाश की मात्रा अधिक हो, है ना। ऐसा ना हो कि बिल्कुल बादलों से घिरा है, बिल्कुल अंधेरा छाया हुआ है, तूफान है, आंधी है, तो वहाँ पे तो रोशनी नहीं है, तो दिन कहाँ, फिर तो रात हो गया ना। तो अच्छे दिन मतलब है कि प्रकाश की मात्रा अधिक होनी चाहिए। तो हम कब कह सकते हैं कि ये अच्छा दिन है जिसमें प्रकाश की जो मात्रा है वो बहुत अधिक है या अधिक है, जितनी होनी चाहिए उतनी है। देखिए दोस्तों, वैसे तो हमारा जो डे लाइट का इल्यूमिनेशन है वो बेसिकली हंड्रेड से लेकर के हंड्रेड से लेकर के फोर हंड्रेड लक्स तक होता है। अब यहाँ पे लक्स, लक्स क्या है इसको याद रख लो, क्योंकि यहाँ से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बन सकता है, क्वेश्चन बन सकता है। लक्स मात्रक है किसकी, इल्यूमिनेशन की। तो आपसे कोई भी पूछे कि प्रदीपन का मात्रक, तो आपको तुरंत जवाब देना है लक्स। तो आपसे एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि what is the unit of illumination, यानी कि प्रदीपन की प्रदीपन का मात्रक क्या होता है, तो क्या बताओगे, लक्स। ठीक है, तो देखिए एक अच्छे किसी भी दिन का है ना, किसी भी दिन का जो प्रदीपन होता है वो हंड्रेड से लेकर के फोर हंड्रेड लक्स तक हो सकता है। लेकिन यहाँ पे सिर्फ दिन नहीं पूछा है, एक अच्छा दिन पूछा है, ठीक है, यानी प्रकाश का एक अच्छी मात्रा होनी चाहिए। तो अच्छी प्रकाश की मात्रा तब होगी ना जब अच्छा आपके इल्यूमिनेशन होगी। तो इल्यूमिनेशन की यहाँ पे कितनी होनी चाहिए, फोर हंड्रेड लक्स। तो अगर फोर हंड्रेड लक्स है इल्यूमिनेशन किसी दिन में, तो उस दिन में हम कह सकते हैं कि वो उस दिन का एक अच्छा प्रदीपन है, ठीक है, दिन के प्रकाश का अच्छा प्रदीपन है। यानी कि आपका ऑप्शन कौन सा हो सकता है इसमें, ये तो तीन सौ है, ये नहीं होगा, बी भी नहीं होगा, हाँ जी सी मिल गया आपको, तो चार सौ लक्स होनी चाहिए, डी तो होगा नहीं। तो आपको चार सौ लक्स चाहिए, क्या चाहिए, किसके लिए चाहिए चार सौ लक्स, आपको प्रदीपन के लिए, ठीक है। चलिए, तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, साथ साथ कुछ कॉन्सेप्ट में समझ में आएगा। एक बार फिर समझ लीजिए कि इल्यूमिनेशन का यूनिट लक्स होता है और आपको इल्यूमिनेशन का क्या मतलब होता है ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। तो बताइए कि इस क्वेश्चन को हम क्या, इस क्वेश्चन का क्या आंसर हम दे सकते हैं, जल्दी बताइए। इस, इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है, जल्दी से बताना है आपको। देखिए क्वेश्चन को पढ़िए ध्यान से, क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए ध्यान से समझिए सभी लोग। क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि प्रदीपन में लैंप की दक्षता किसमें प्रदर्शित किया जाता है, यानी कि लैंप की दक्षता है ना, लैंप की दक्षता एफिशिएंसी ऑफ लाइट कह सकते हो आप, ठीक है, एफिशिएंसी ऑफ लाइट भी कह सकते हो आप, या एफिशिएंसी ऑफ लैंप भी कह सकते हो आप। बेसिकली आपसे प्रकाश के जो रोशनी है उसकी दक्षता पूछी जाती है, पूछी, पूछा जा रहा है किसमें, इल्यूमिनेशन में। तो आपको ध्यान रखना है, ये फार्मूला आपको याद रखना है बिल्कुल। ये क्या होता है पता है आपको, देखिए यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं। देखो ये तो मैंने आपको बताया नहीं था, ये इस क्वेश्चन को हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं दूसरे लैंग्वेज में, है ना। तो यहाँ पे आप देखो क्या लुमेन वाट होगा, नहीं लुमेन वाट नहीं होगा। यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, इसको ध्यान रखना है। लुमेन वाट नहीं होता, बल्कि क्या होता है दक्षता, लुमेन पर वाट होता है, ठीक है। लुमेन पर वाट ये है आपकी मात्रा किसकी, लैंप के प्रकार, इल्यूमिनेशन की, प्रदीपन की, लैंप की जो दक्षता है वो कितनी होती है, ल्यूमन पर वाट। तो ल्यूमन पर वाट आपका डी आंसर हो जाएगा। कभी जल्दबाजी में ल्यूमन वाट मार के मत आ जाना, ल्यूमन वाट यहाँ पे, यहाँ पे ये नहीं है, डिवाइडेड नहीं है, यहाँ पे सिर्फ डाइस है तो डिवाइडेड होगा, ठीक है, यानी कि lumen divided by watt. So this is the correct answer for the efficiency of lamp, ठीक है। समझ में आ गया होगा, ये क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा आपको, पहले भी हम इसकी चर्चा कर चुके हैं। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, देखिए दिन के प्रकाश का एक अच्छा प्रदीपन है, तो ये तो अभी हमने डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए कह रहा है क्या कि सोडियम वाष्प लैंप द्वारा उत्सर्जित प्रकाश का रंग कौन सा है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको तो इसको बिल्कुल भूलना ही नहीं है, है ना। देखिए पहली बात आपको मैंने बताया था कल भी सोडियम लैंप के बारे में, तो सोडियम लैंप में आपको कुछ चीज़ें ध्यान रखना है, है ना। फिर से एक बार मैं रिपीट करता हूँ चीज़ों को थोड़े से थोड़े से, क्योंकि बार बार रिवीजन करने से ही, अभी बताया ना कि तिनका तिनका अगर आपको क्या करना पड़ता है, उठाना पड़ता है घोंसले को बनाने के लिए। चिड़िया ने क्या कहा था कि तिनका तिनका उठाना पड़ता है घोंसले को बनाने के लिए। तो आपको क्वेश्चन को जितना प्रैक्टिस कर सकते हो, जितनी बार रिवीजन कर सकते हो, उतना बढ़िया रहेगा आपके लिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो सोडियम लैंप के बारे में थोड़ी सी जानकारी हम प्राप्त कर लेते हैं। देखिए सबसे पहली बात, सोडियम में क्या होता है, किस अभिक्रिया के फलस्वरूप ये आपको ग्लो करता है, ये जलता है। तो ये इसके लिए प्रक्रिया जो भाग लेता है वो क्या है, गैसियस डिस्चार्ज, जिसमें आयनीकरण होता है, ठीक है। गैसियस डिस्चार्ज यानी कि गैसियस निर्वहन, ठीक है, गैसों का निर्वहन प्रक्रिया जो है वो भाग लेता है किसमें, सोडियम लैंप में, ठीक है। एक बार इंग्लिश में पढ़ लेते हैं, which is the colour of light emitted by sodium vapour lamp, यानी कि सोडियम वेपर लैंप जब जलती है ना तो किस प्रकार का रंग उत्सर्जित करता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। कोई जैसे मान लो जी एलईडी बल्ब है, वो जनरली कई प्रकार की लाइट जो है उत्सर्जित करता है, वो अगर रेड है तो रेड एलईडी है तो उससे रेड कलर यानी कि लाल प्रकाश उससे उत्सर्जित होता है। अगर व्हाइट है जो कि आजकल हम अपने घरों में यूज करते हैं जिसकी इंटेंसिटी काफ़ी अधिक होती है, तो वहाँ पे अगर कोई इस तरह की एलईडी है तो वो सफ़ेद रंग का क्या करता है, जो प्रकाश है वो उत्सर्जित करता है। तो डिफरेंट डिफरेंट जो आपके, आ, जैसे आर्क लैंप है तो उसका अपना अलग कलर है, तो डिफरेंट डिफरेंट जो लैंप है ना उसके उत्सर्जन है, प्रकाश का जो उत्सर्जन है उसके अलग अलग है, ठीक है। तो गैसियस डिस्चार्ज ये प्रक्रिया भाग लेती है किसमें, सोडियम लैंप में। दूसरी बात आपको ये मैंने कल ही बताया था कि इसका उपयोग हम लोग कहाँ करते हैं, बड़े स्थानों पर, बड़े स्थानों पर या कह दो कि खुले स्थानों पर। अब खुले स्थानों पर हम क्यों करते हैं इसका यूज, क्योंकि इसमें एक बात और ध्यान रखना है कि यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन ये बन सकता है कि इसमें जो उष्मा है ना, ये उष्मा अधिक मात्रा में उत्सर्जित करती है, है ना। उस जो उष्मा है आपका, उसका जो उत्सर्जन होता है वो बहुत ही अधिक मात्रा में होता है, बहुत अधिक मात्रा में, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो चूंकि खुले स्थानों पर, बड़े स्थानों पर यूज करते हैं, अगर हम अपने घर में यूज नहीं कर सकते क्योंकि उष्मा उत्सर्जन की मात्रा वो बहुत अधिक होती है, जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा गर्मी फील होगा, बहुत ज़्यादा आपको हीट फील होगा, जिसकी वजह से हम इसका उपयोग अपने घरों में नहीं करते हैं, ठीक है। और आपको इसके कहाँ पे यूज करते हैं, इसके लिए भी यूज कर आपको याद रखना है, क्योंकि बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, कई बार पूछा गया है एग्जाम में कि स्ट्रीट लाइट, स्ट्रीट लाइट के रूप में हम यूज करते हैं सोडियम वेप, सोडियम वेपर लैंप का, ठीक है, सोडियम वाष्प लैंप का। या फिर अगर आपसे कोई पूछते कि स्टेडियम में हम किस तरीके का उपयोग करेंगे लैंप, किस तरीके का लाइट लगाएंगे, तो आपको तभी आंसर क्या देना है, सोडियम लैंप ही देना है। इसके बाद अब आपको जो इंपॉर्टेंट जिससे आपको क्वेश्चन बनने वाला है, आपको ध्यान रखना है कि सोडियम लैंप में प्रकाश का जो उत्सर्जन होता है वो किस तरीके का होता है, वो पीला कलर का होता है, ठीक है, येलो, ध्यान रखना है, येलो कलर का प्रकाश का उत्सर्जन होता है। तो अब आपको इतनी पॉइंट अगर याद रख लोगे तो कई सारे क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। और सोडियम लैंप से अगर कोई भी क्वेश्चन आएगा तो इसी कॉन्सेप्ट के अंदर से आएगा, इससे बाहर से कॉन्सेप्ट से बिल्कुल भी नहीं आएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ से क्या पूछा गया, सोडियम वाष्प लैंप द्वारा उत्सर्जित प्रकाश का रंग कौन सा होता है, तो यहाँ पर सीधे सीधे आपको बिना ज़्यादा दिमाग लगाए आपको ऑप्शन को क्लिक करना है, कौन सा, पीला यानी कि येलो, ठीक है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा बातें, ठीक है। लेकिन अगर आप शेयर नहीं कर रहे हैं ना तो मुझे बहुत दुख होगा, जल्दी से आपको शेयर करना है। और हाँ, लाइक तो करना ही करना है वीडियो को, और कमेंट भी करना है, कोई डाउट है तो आपको पूछना भी है, आपको जितना भी हो, जितना हो सकता है ना उतना आपको रिप्लाई किया जाएगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, कुछ अभी थोड़ा सा, अ, बहुत सारे दोस्त कल जो है वो कमेंट कर रहे थे कि ये लैब नहीं है, लैब नहीं है, प्रीमायर है। देखिए दोस्तों, जल्दी ही कुछ टेक्निकल इशू की वजह से अभी हम लाइव नहीं हो पा रहे हैं, लेकिन जल्दी एक दो दिन में ही हम क्या करेंगे, लाइव आपको आएंगे और आपके जितने भी सॉल्यू-, जितने भी डाउट होंगे एट ए टाइम आपका वहाँ पे रिप्लाई किया जाएगा और आपको, <clears throat> आपको उसका आंसर दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए, कोई बड़ी बात नहीं है, इसमें करना बनता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसका तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है। तो which of the following has the largest wavelength. अब ये देखिए इसकी जरूरत क्यों पड़ी, हालांकि एक क्वेश्चन ऐसा है जो आप, आपके सामने से कई बार आया होगा, कई कई बार गुजरा होगा, टेंथ में भी पढ़ा होगा आपने, लेकिन यहाँ पे इल्यूमिनेशन है, प्रकाश की व्यवस्था की बात कर रहे हैं हम, प्रकाश की मात्रा की बात कर रहे हैं हम, तो यहाँ पे हमें देखना पड़ेगा ना कि तरंग दैर्ध्य किसकी है, क्योंकि जितने भी आपके लाइट हैं वो बेसिकली एक वेव नेचर का होता है, और जब वेव नेचर का होता है तो उसमें हम तरंग दैर्ध्य की बात करते हैं, यानी कि उसकी वेवलेंथ की बात करते हैं, ठीक है। तो आपको ये देखना होगा कि इसमें से आपको पता है ना कि जितनी जो आपके सफ़ेद कलर के रोशनी होती है, सफ़ेद कलर की जो लाइट होती है, सफ़ेद कलर की जो लाइट होती है, सफ़ेद प्रकाश जो होता है, वो बेसिकली कितने कलर से मिलके बना हुआ है? सात कलर से मिलके बना हुआ है। ये किसने बताया था सबसे पहले? ये डिस्क एक्सपेरिमेंट किया गया था न्यूटन के द्वारा। किसके द्वारा किया गया था? न्यूटन के द्वारा। न्यूटन ने सबसे पहले बताया था कि हमारा जो ये सफ़ेद रोशनी है ना, जो सूर्य के प्रकाश आपको सफ़ेद दिखती है, वो बेसिकली सात रंगों से मिलके बना हुआ है। तो सात रंगों से मिलके तो बना हुआ है, लेकिन आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि सात में से किसकी ज़्यादा इंटेंसिटी होती है, किसका ज़्यादा वेवलेंथ ज़्यादा होता है, कौन प्रकाश ज़्यादा लेंथ तक ट्रेवल कर सकता है। तो बिल्कुल आपने सुना होगा, देखा होगा कि रेड कलर की जो वेवलेंथ है वो सबसे अधिक वेवलेंथ वाला प्रकाश की लाइट है, ठीक है, प्रकाश है मतलब। और जो सबसे कम वाला होता है वो कितना होता है? बैगनी होता है, यानी कि वायलेट होता है। तो आपके जो सात रंगों का होता है ना, प्रिज्म के द्वारा जो बताया गया था, ये है आपका और ये है आपका। तो यहाँ पे था आपका रेड लाइट जिसकी तरंग दैर्घ्य सबसे अधिक होती है, और यहाँ पे था आपका वायलेट लाइट जिसकी तरंग दैर्घ्य सबसे कम होती है, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको ध्यान रखना होगा। और अच्छा, अब आपसे कोई पूछ ले, अगर एग्जाम में ये भी आ सकता है, ध्यान रखना, सारा का नहीं आएगा, सातों का नहीं आएगा, बस दो ही का आएगा। जो दो का आएगा मैं बता देता हूँ। देखिए आपका सेवन थाउजेंड एंगस्ट्रॉन होता है वेवलेंथ, किसका? रेड कलर के लाइट का, ठीक है। और अगर बात करें वायलेट का, तो वायलेट का आप पे मैं छोड़ दूं या बता दूं? चलो मैं बताता हूं, तो कोई और दूसरा क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ूंगा, ठीक है। इसकी जो वेवलेंथ होती है वो चार हज़ार एंगस्ट्रॉन होती है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, ये बाकी किसी का भी याद नहीं रखना है, बस दो ही का याद रखना है। अगर पूछा भी जाएगा तो दो ही का पूछा जाएगा। ये पूछा जाएगा कि सबसे अधिक तरंग दैर्घ्य वाला जो आपका लाइट है, कलर है, वो कौन सा है, तो आपको याद रखना राइट, रेड लाइट। अगर आपसे पूछे कि इसकी वेवलेंथ कितनी होती है, तो आपको ध्यान रखना है सेवन थाउजेंड एंगस्ट्रॉन। और अगर आपसे पूछे कि सबसे कम जो वेवलेंथ वाला लाइट है वो कौन सा है, तो आपको याद रखना वायलेट यानी कि बैगनी। और अगर आपसे पूछे कि बैगनी की वेवलेंथ कितनी होती है, तो आप क्या बोलोगे, बोलेंगे, क्या बोलेंगे आप? चार हज़ार एंगस्ट्रॉन, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के साथ आपको ध्यान रखना है सारी चीज़ों को, ठीक है। देखिए दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हमारा जो JE CLASSES Meerut परिवार है वो आपके लिए एक एक बैच ला रहा है सारे सब्जेक्ट के लिए और सभी ब्रांच के लिए। तो आपको क्या करना है कि इस बैच को, इस वीडियो को क्या करना है, शेयर करना है अपने दोस्तों में, ठीक है, ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। और इसके साथ ही साथ आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो तैयारी कर रहे होंगे आगे की SSCJE की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, या UPPCLJE की कर रहे होंगे, या UPSSCJE की कर रहे होंगे, या जितने भी गवर्नमेंट लेवल की जो स्टेट गवर्नमेंट की जूनियर लेवल, लेवल की जो इंजीनियरिंग के एग्जाम्स हैं उनकी आप तैयारी कर रहे होंगे, उन सब का तैयारी के लिए एक सर्वश्रेष्ठ संस्थान है आपके अपने शहर मेरठ में, जहां पे आप बहुत ही अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। ऑफलाइन क्लास के साथ साथ अगर आप नहीं पहुंच पाएंगे इस मेरठ तक तो आप ऑनलाइन क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको इसमें क्या-क्या मिलेगा, यहाँ पे क्या-क्या विशेषता है देख लीजिए कि हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में आपको पढ़ाया जाता है। जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं वो हिंदी मीडियम में, क्योंकि उन्हें इंग्लिश में प्रॉब्लम होती है, तो हमने इसके लिए एक अलग सेपरेट बैच रखा है।
और जो आ, आपके पास <clears throat> इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं उनके लिए भी हमने बैच अलग कर रखा है, ठीक है। दोनों मीडियम, दोनों माध्यमों में पढ़ाई होती है, ठीक है। उसके बाद आपको स्टडी मटेरियल दिया जाता है जिसमें आपको प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगा, ठीक है। ऑनलाइन ऑफलाइन टेस्ट है, टेस्ट बहुत जरूरी है, अभी मैंने बताया आपको। और डॉट सेशन की भी सुविधा है। और हाँ, अगर आप दूर से आकर रहना चाहते हैं मेरठ में तो आपको हॉस्ट, आपके लिए हॉस्टल की सुविधा भी है। तो बिल्कुल अच्छे से तैयारी कीजिए, कमर कस लीजिए। हमारा उद्देश्य सिर्फ आपको बीटी बोर्ड में पास कराना नहीं है, बल्कि हमारा उद्देश्य क्या है, आपको एक अच्छे कैरियर के निर्माण में भी भागीदारी हमारी JE CLASSES की तरफ से आपके साथ रहेगी, ठीक है। तो इसीलिए आपको अच्छे से पढ़ाई करना है और अभी पहले एग्जाम पास कर लीजिए, उसके बाद अगले महीने से हमारे जो न्यू बैचेस हैं स्टार्ट हो रही हैं SSCJE, UPPCLJE वगैरह के लिए, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कई चौदह वर्षों से हमारा जो ये संस्थान है वो चल रहा है और बहुत कई हज़ार जो स्टूडेंट्स हैं वो अब अलग अलग अच्छे अच्छे डिपार्टमेंट में, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में जॉब कर रहे हैं, जिनमें से आपके कुछ आपके सामने दिख रहा है। डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के जो टॉप रैंकर्स स्टूडेंट्स हैं हमारे, वो आपके साथ यहाँ पे मौजूद हैं। ये देख रहे हैं उनका रैंक है जो आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने न्यू क्वेश्चन पे। तो न्यू क्वेश्चन आपके सामने क्या है कि कैंडेला इकाई है, कैंडेला इकाई है, बताइए कैंडेला किसकी इकाई है। तो आपको अब यहाँ पे आंसर देना है आपको। देखिए क्या हो सकता है कि आ, आ, कैंडेला, देखिए कल भी इस तरह के क्वेश्चन किया था, लेकिन वो उसका नेचर अलग था, उस क्वेश्चन की जो लैंग्वेज वो अलग थी, है ना। तो थोड़ा सा अगर आपने उस क्वेश्चन को डिस्कशन को पढ़ा होगा तो आप इस वहाँ से इस क्वेश्चन को आप कर सकते हो। डिस्कशन में मैंने बताया था कि कैंडेला किसकी यूनिट है। देखिए आपको बता बताना चाहूँगा फिर से एक बार बता दूँ आपको थोड़ी बहुत कि आपको पता है कि जितने भी यूनिट है उसको दो भागों में बांटा गया है। एक तो होता है आपका बेस यूनिट यानी कि मूल इकाई, ठीक है, और दूसरा क्या होता है आपका, दूसरा होता है आपका व्युत्पन्न इकाई, यानी कि उसको कहते हैं इंग्लिश में हम लोग डिराइव्ड यूनिट, ठीक है, डिराइव्ड यूनिट। बेस यूनिट को हम लोग क्या कहते हैं, बेस यूनिट को हम लोग कहते हैं हिंदी में मूल इकाई, ठीक है, और डिराइव्ड यूनिट को हम लोग क्या कहते हैं, व्युत्पन्न इकाई हिंदी में। देखिए अब मूल इकाई क्या होता है कि एक ऐसी इकाई जिसको मानक प्राप्त है किस किस सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल द्वारा, यानी कि आपका जो जो डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट है वहाँ पे नाइनटीन सिक्सटी सेवेंटी में यह एक बैठक की गई थी और वहाँ बताया गया था कि जितने भी क्वांटिटी है सात क्वांटिटी उन्होंने चूज किया था और सात क्वांटिटी को उन्होंने सात फंडामेंटल यूनिट बताया था, ठीक है। और डिराइव्ड यूनिट क्या होता है, डिराइव्ड यूनिट बेसिकली वे यूनिट होते हैं या वे मात्रक होते हैं जो बेसिकली मूल इकाई की सहायता से ही बनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर कैंडला पूछा जा रहा है, तो बेसिकली कैंडला एक आपने आपने पढ़ा होगा, या मैं आपको बता दूँ कि बेस यूनिट में एक आता है आपका ज्योति तीव्रता, ठीक है, ज्योति तीव्रता बेस क्वांटिटी में, बेस राशि में, यानी कि मूल जो राशि है उसमें एक आता है आपका क्या, ज्योति तीव्रता, जिसे हम कहते हैं इसमें, इसको इंग्लिश में क्या कहेंगे, लुमिनियस इंटेंसिटी, लुमिनियस इंटेंसिटी कहते हैं उसे हम लोग इंग्लिश में, ठीक है। तो ज्योति तीव्रता भी एक तरीके का क्या है, मूल राशि है। और मूल राशि इस सात राशि जो बताया गया आपको, सात फंडामेंटल राशि जो बताया गया है उसी का ये एक पार्ट है। तो ज्योति तीव्रता की जो यूनिट है वहीं पे बताया गया है आपका, और ज्योति तीव्रता का जो यूनिट है उसे हम क्या कहते हैं, कैंडेला कहते हैं, कैंडेला, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है ये कैंडेला इसकी यूनिट है। देखिए दोस्तों, अब आपके लिए क्वेश्चन ये है यहाँ पर कि कैंडेला, देखिए इसमें पहले तो हम इसको कर लेते हैं कि कैंडेला जो है सो किसकी इकाई है। तो देखिए लुमिनस फ्लक्स, तो लुमिनस फ्लक्स नहीं होगा आंसर इसका, लुमिनस इंटेंसिटी बिल्कुल, तो लुमिनस तीव्रता जिसे हम कहते हैं क्या इंग्लिश हिंदी में ज्योति तीव्रता भी कहते हैं, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूँ कि जो कैंडला है, आपको बताना कमेंट बॉक्स में कैंडला किसके नाम पर है, किसी साइंटिस्ट का नाम है, किसी ऑब्जेक्ट का नाम है, ये बस इतना बताना है। आपको ये बताना है कि ये जो कैंडला है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि कैंडला जो है वो किसी ऑब्जेक्ट का नाम है या किसी साइंटिस्ट का नाम है। जैसे सपोज कीजिए न्यूटन है, बल का मात्रक क्या होता है न्यूटन, तो आपको पता है ना कि न्यूटन किसकी मात्रक है, बल का, और न्यूटन किसका नाम है, किसी साइंटिस्ट का है। तो आपसे यही पूछ रहा हूँ कि क्या ये भी साइंटिस्ट का नाम है या किसी ऑब्जेक्ट के नाम पर रखा गया है इसको कैंडला, तो बस आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। चलिए अब देखिए, मैंने आपको कल भी बताया था कि आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे ध्यान रखनी है, और ध्यान क्या रखनी है कि आपको यहाँ पर कुछ यूनिट है जिसको आपको, आपको क्या करना है, पढ़ना है, पढ़ना है। और यूनिट को कुछ ऐसे चार्ट आपको मैं बताऊंगा कुछ, कुछ समय के बाद, या फिर जब भी आपका ये चैप्टर खत्म होगा तो वहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला है आपके पूरे एग्जाम की। उसमें से कम से कम तीन या चार जो कि मात्रक से पूछे जाने वाला है या फार्मूला से पूछा जाने वाला क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो आपको एक साथ ही मैं आपको एक चार्ट बना के दे दूंगा क्लास के लास्ट में, तो आप उसे क्या करोगे, अच्छे से रिवीजन कर लोगे बिफोर द एग्जाम, ठीक है। तो आप वहाँ से दो तीन क्वेश्चन तो फंसना ही फंसना है आपके यूनिट से और फार्मूला से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कह रहा है क्वेश्चन में कि सोडियम में किस प्रकार की प्रकाश योजना का इस्तेमाल किया जाता है, है ना। अब देखिए यहाँ पर, अब यहाँ पे प्रकाश की योजना है, तो प्रकाश की योजना देखिए यहाँ पे आपके पास पूरा का पूरा प्रकाश योजना है। इस प्रकाश की योजना को आपको ध्यान रखना है। देखिए टोटल प्रकाश की योजना का आपके पास एक तो होता है प्रत्यक्ष प्रकाशन होता है, एक आपका अप्रत्यक्ष प्रकाशन होता है, एक आपका पूर्व प्रकाशन होता है, एक आपका अर्ध प्रत्यक्ष प्रकाशन होता है। ये सारे के सारे जो है ना लाइटनिंग सिस्टम के स्कीम है, ठीक है। अब लाइटनिंग सिस्टम की स्कीम क्या होता है, देखिए समझिए। जैसे सपोज कीजिए आपके कमरे में अंधेरा है, ठीक है, आपके कमरे में अंधेरा है, बिल्कुल अंधेरा है, और सपोज कीजिए कि आपने एक कलम, आपको कलम ढूंढनी है, एक कलम ढूंढनी है जो आपके कमरे में कहीं पर रख रखा है, टेबल पर रख रखा है, बुक्स में कहीं भी रख रखा है। तो आप इसको क्या करते हो, एक टर्च लेते हो, टर्च लिया आपने एक, और इसको ढूंढना शुरू किया और कलम पे आपने फोकस किया, और जब आपने कलम में फोकस किया आपको कलम दिख गई और कलम आपको मिल गई, कलम लेकर आप चल दिए। तो प्रकाश की ऐसी व्यवस्था जहां पर लाइट की जो सोर्स है वो अपने सारा का सारा प्रकाश ऑब्जेक्ट पर क्या करता है, बिखेर देता है। प्रकाश की ऐसी व्यवस्था कहलाती है प्रत्यक्ष प्रकाशन, डायरेक्ट लाइटनिंग, ठीक है। प्रकाश की ऐसी व्यवस्था जो अपने सारे के सारे प्रकाश किसी वस्तु पर बिखराव कर देती है, किसी वस्तु पर क्या करती है, उरेल देती है, उसे हम क्या कहते हैं? प्रत्यक्ष प्रकाशन कहते हैं, ठीक है। अप्रत्यक्ष प्रकाशन क्या मतलब है? देखिए अप्रत्यक्ष प्रकाशन देखिए क्या है, जैसे सपोज कि आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े बैनर्स लगे होते हैं किसी ब्रिज पर या कहीं पे भी आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े एडवर्टाइजमेंट वाला जो होता है बैनर्स यहाँ पे लगे होते हैं, ठीक है, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि यहाँ पर खींच करके नीचे में और यहाँ पे लाइट लगी होती है और यहाँ से लाइट इस पे जाके पड़ती है नीचे से और आपको ये चमकता हुआ दिखाई देता है, ठीक है। तो प्रकाश की ऐसी व्यवस्था जो किसी बैनर पर पड़ती है या नीचे से आपको प्रकाश दिया जाता है उस बोर्ड पर और बोर्ड आपको फिर रिफ्लेक्ट बैक करके आप देख पाते हैं सुंदर बहुत ही सजावटी बैनर को। तो वो जो व्यवस्था है प्रकाश की, ये जो स्कीम है लाइटनिंग की, ये कहलाता है इनडायरेक्ट लाइटनिंग। मतलब प्रकाश की जो रोशनी है वो यहाँ पर डायरेक्ट ना पड़ करके क्या होती है, इनडायरेक्ट रूप में पड़ती है, क्योंकि नीचे से आती है प्रकाश इस पर और यहाँ से आपके जो बोर्ड है वो चमकता है, ठीक है। तो ये अप्रत्यक्ष है। पूर्व प्रकाशन क्या होता है? पूर्व प्रकाशन बेसिकली फ्लड लाइटनिंग है। यहाँ पर प्रकाश की मात्रा बहुत अधिक मात्रा में होती है, बहुत अधिक मात्रा होती है प्रकाश की, और ये प्रकाश बेसिकली हम वहाँ पर यूज करते हैं जहाँ पर स्थान आपका क्या हो, खुला हो, क्योंकि बहुत प्रकाश की आवश्यकता कहाँ पड़ती है, खुले प्रकाश, खुले स्थानों पर। तो खुले स्थानों पर प्रकाश की व्यवस्था फ्लड लाइटनिंग कहलाती है, ठीक है। और अर्ध प्रत्यक्ष, जहाँ पे हम लोग प्रकाश की थोड़ी मात्रा इस्तेमाल करते हैं और थोड़ी मात्रा को हम इस्तेमाल नहीं करते हैं या रोक लेते हैं, प्रकाश की ऐसी व्यवस्था क्या कहलाती है, अर्ध प्रत्यक्ष प्रकाशन। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि स्टेडियम में किस प्रकार का प्रकाश योजना का इस्तेमाल किया जाता है। अब इतना हिंट आपको दे दिया, आपको बताना है क्या प्रत्यक्ष प्रकाशन होगा, नहीं। स्टेडियम में टॉर्च से काम चलेगा क्या? बिल्कुल नहीं चलेगा। अप्रत्यक्ष प्रकाशन से भी काम चलेगा क्या? नहीं चलेगा। तो किससे काम चलेगा? जैसे मैंने कहा ना कि फ्लड लाइटनिंग में कहाँ पे यूज करते हैं, जहाँ पे प्रकाश की मात्रा बहुत अधिक होती है, फ्लड लाइटनिंग की व्यवस्था में, flood lightning, flood lightning scheme में, और इसका इस्तेमाल हम लोग कहाँ करते हैं, खुले स्थानों पर करते हैं। तो बताओ स्टेडियम खुले स्थान में आता है कि नहीं आता है? बिल्कुल आता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पूर्व प्रकाशन यानी कि फ्लड लाइटनिंग में, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा और बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिली होगी, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सिनेमा के प्रोजेक्ट के लिए प्रदीपन का स्रोत होता है। सिनेमा के प्रोजेक्टर के लिए प्रदीपन का स्रोत क्या होता है? अब देखिए इससे संबंधित क्वेश्चन हमने कल भी किया था, तो वहां पे आपने डिस्कशन को समझा होगा, तो आप बिल्कुल आंख बंद करके क्या करोगे, क्वेश्चन का आंसर दे दोगे। मुझे बताओ जल्दी से, आंख नहीं बंद करना है बच्चों, आपको क्वेश्चन का ऑप्शन पढ़ना है। क्या ये आपका ताप दीप्त लैंप होगा? नहीं होगा। पारद वाष्प लैंप, मरकरी वेपर लैंप नहीं होगा। सोडियम लैंप, बताओ जरा, सोडियम लैंप कंफ्यूज तो नहीं हो रहे ना? सोडियम लैंप का उपयोग नहीं करेंगे क्योंकि ये फ्लड लाइटिंग व्यवस्था होती है। फ्लड मतलब खुले स्थानों पर करते हैं, हीट ज़्यादा जनरेट होती है, है ना। हम इस्तेमाल किसका करेंगे, कार्बन आर्क लैंप का। तो मैंने कल भी बताया था कि सिनेमा प्रोजेक्टर में हम लोग यूज करते हैं किसका, कार्बन आर्क लैंप का, क्योंकि, क्योंकि ये अपने लाइट को फोकस्ड करता है एक स्थान पर और अपने रास्ते में अपने लाइट की जो इंटेंसिटी है उसका बिखराव नहीं करता है, डाइवर्जन नहीं करता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, कार्बन आर्क लैंप, याद रखना है आपको, ठीक है।
सिनेमा प्रोजेक्टर के रूप में। मैंने कल भी बताया था कि जब भी यूज होगा तो या, या आपसे क्वेश्चन उल्टा पूछा सकता है कि कार्बन आर्क लैंप का उपयोग कहाँ किया जाता है, तो आपका आंसर क्या देना है, सिनेमा प्रोजेक्टर के रूप में देना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्न में से किसमें अधिकतम स्तर के प्रदीपन की आवश्यकता होती है? अब ये क्वेश्चन आपको आंसर देना है जल्दी से, एक सेकंड का, मैं पाँच से दस सेकंड का समय दूँगा आपके, आपको, आपको इसको आंसर को करना है, जल्दी से बताइए क्या होगा आंसर इसका। निम्न में से किसमें अधिकतम स्तर के प्रदीपन की आवश्यकता होती है? अब मैंने आपको बताया था कि प्रदीपन क्या होता है, प्रदीपन के बारे में मैंने बहुत अच्छे से बताया आपको कि प्रदीपन बेसिकली प्रकाश की बिखराव है, और मैंने ये भी बताया था कि किसी सतह पर जब प्रकाश पड़ती है तो अलग-अलग सतहों पर प्रकाश की अलग-अलग व्यवस्था होती है और अलग-अलग आवश्यकता होती है। तो कहाँ पर अधिक प्रकाश की आवश्यकता होती है ये पूछा गया है। हाईएस्ट लेवल ऑफ इल्यूमिनेशन कहाँ पे होगा, which of the following will needs the highest level of illumination. तो देखिए पहला ऑप्शन है प्रूफ रीडिंग। देखो बेटा प्रूफ रीडिंग का मतलब क्या होता है? प्रूफ रीडिंग का मतलब होता है कि कोई चीज़ आपके पास बन के आई है, लिख लिखा कर कोई बुक आई है और उस बुक में कुछ अशुद्धियां हैं, उस अशुद्धियों का आपको ढूंढना है कि वहाँ पे कहीं मिस्टेक तो नहीं है, किसी सेंटेंस में कोई मिस्टेक तो नहीं है, कोई मिसप्रिंटिंग तो नहीं है, कोई गलत चीज़ तो लिख नहीं दी गई है, कोई गलत सेंटेंस तो नहीं है। इन सब चीज़ों को आपको एक बार एरर को ढूंढना होता है। तो किसी भी बुक में आपको एरर के ढूँढने की जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाता है, प्रूफ रीडिंग कहलाता है। तो आपको बताना है क्या प्रूफ रीडिंग आंसर हो सकता है या नहीं हो सकता है। नेक्स्ट आपका बेडरूम, बेडरूम यानी कि शयन कक्ष। तो देखो शयन कक्ष में हमें रोशनी की आवश्यकता होती है, लेकिन शायद इतनी नहीं होती, आपके पास थोड़ी कम भी रोशनी हो तो आप सोना ही तो है शयन कक्ष में, जाकर सो जाओ आँख बंद करके, बल्कि कई लोग तो लाइट ऑफ करके ही सो जाते हैं, तो वहाँ पे तो बिल्कुल रोशनी की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए, ठीक है। अस्पताल के कक्ष में यहाँ भी रोशनी की आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन आपको ये पता लगाना है कि हाईएस्ट लेवल ऑफ एल्यूमिनेशन कहाँ होगा, प्रदीपन के अधिकतम स्तर कहाँ पे जरूरत पड़ने वाली है, कहाँ पे आवश्यकता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। रेलवे प्लेटफॉर्म पर, तो रेलवे प्लेटफॉर्म पर भी कोई जरूरी नहीं है कि बहुत अधिक प्रकाश की आवश्यकता होगी। तो आपको मैंने बताया कि बुक्स में अशुद्धियाँ ढूंढना, एक पेज पर बहुत सारे कई पंक्तियां हैं, उस पंक्तियों में कोई एक सेंटेंस या कोई एक शब्द गलत है या कोई एक मात्रा गलत है, उसको ढूंढना हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है। वहाँ पर आपको लाइट की अधिकतम लाइट की प्रदीपन की आवश्यकता है, तो यानी कि प्रूफ रीडिंग इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन यहाँ से पूछ दे कि बताओ कि कहाँ पर हमें सबसे कम प्रदीपन की आवश्यकता होती है, तो बेटा यहाँ पर आपको ध्यान रखना है सबसे कम प्रदीपन की जो आवश्यकता होती है वो रेलवे प्लेटफॉर्म होगा, ठीक है। तो जब आपका ये क्वेश्चन आए कभी अगर एग्जाम में पूछ दे तो यहाँ पर अधिकतम और न्यूनतम वाले याद रखना है, ठीक है। अधिकतम प्रदीपन की आवश्यकता कहाँ पे होगी, प्रूफ रीडिंग में, और न्यूनतम आवश्यकता कहाँ पे होगी, रेलवे प्लेटफॉर्म पर, ठीक है। चलिए दोस्तों समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट आपका कि समतलीय कोण का मात्रक क्या होता है, यानी कि प्लेन एंगल का मात्रक क्या होगा। देखिए मैंने कल बताया था कि एक, एक यूनिट होती है जिसे हम कहते हैं संपूरक मात्रक, संपूरक इसे हम क्या कहते हैं? संपूरक मात्रक। इंग्लिश में क्या कहेंगे इसे हम? कम, सप्लीमेंट्री यूनिट, सप्लीमेंट्री यूनिट। तो सप्लीमेंट्री यूनिट की दो प्रकार के होते हैं, मैंने कल भी बताया था, आज फिर बता देता हूँ, रिवीजन हो जाएगा आपका। देखिए यहाँ से क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन तो वहाँ पर कुछ और था, लेकिन यहाँ पे वही क्वेश्चन आ गया जो मैंने कहा था कि आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो क्वेश्चन कॉन्सेप्ट आपको ध्यान में समझना है, आपको क्वेश्चन कहाँ से आएगा, बाहर टॉपिक से तो बाहर आएगा नहीं ना। अगर आप कॉन्सेप्ट को समझ लेते हो क्वेश्चन आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट लगना ही लगना है, ठीक है। तो इसकी मैंने बताया था आपको कि दो तरीके के ये होते हैं मात्रक, एक तो होता है मात्रक आपका रेडियन और एक होता है आपका क्या, स्टेरेडियन। देखिए तो रेडियन का मतलब किसका मात्रक है ये बताएँगे आप, ये है आपका प्लेन एंगल, यानी कि समतल कोण का ये मात्रक होता है। समतल कोण एक क्या है, एक राशि है, इसका मात्रक क्या होता है, रेडियन। और स्टेरेडियन किसका मात्रक हो सकता है बताएँगे, कोई बताएगा जल्दी से बताओ, तब तक मैं पेन चूज कर लेता हूँ, आप लोग बताइए, कोई आपको अगर पता है तो ये क्या मात्रक हो सकता है। जी हाँ, तो ये मात्रक होगा ठोस कोण का, ठीक है। ये मात्रक किसकी होगी, ठोस कोण की। तो यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा क्या गया है कि the unit of plane angle, यानी कि समतल कोण का एंगल क्या हो, क्या होगा यूनिट, तो रेडियन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर रेडियन आपने मार देना है। लेकिन अगर आपसे कोई पूछ दे कि ठोस कोण का, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगर पूछ ले कोई कहीं पे कि ठोस कोण का मात्रा क्या होता है, तो क्या लिख के आओगे, स्टेरेडियन। यहाँ पे फिलहाल आंसर क्या हो जाएगा, रेडियन, ठीक है दोस्तों। तो ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी आपको समझ के चलना है, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ओके दोस्तों, सो आज हमने इतने सारे क्वेश्चन किए। अभी जैसे जैसे समय बीतता जाएगा हम अपने क्वेश्चन की जो क्वांटिटी है उसको बढ़ाते जाएँगे। आपको बस हमारे साथ जुड़े रहना है, रेगुलर क्लासेस करनी है और आपको अच्छा रिस्पॉन्स देना है, शेयर करना है, लाइक करना है। और साथ ही साथ आपके सामने जो स्क्रीन पर दिख रही है JE CLASSES Meerut की जो ऐप है उसको आपको क्या करना है, जल्दी से जल्दी जा करके डाउनलोड कर लेना है, ठीक है, ताकि आपको वहाँ से सारे के सारे चीज़ें आपको आसानी से एक ही ऐप पर एक ही जगह पे मिल जाएगी, ठीक है। तो आप जा करके इसे डाउनलोड कीजिए और वहाँ पर आप अपने डाउट को भी क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास दोस्तों यहीं पे ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। जैसा कि पता है कि अभी जो आप आने वाले चैप्टर हैं उसकी भी लगातार क्लास चलती रहेगी, आपको बस जुड़े रहना है हमसे और सारे क्लास की प्रैक्टिस करनी है। Thank you so much for joining this session. जय हिंद, जय भारत।